हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, आज जो है हम आपको ये जो हम हम लोग के घर में पैकेट वाली सौंफ आती है, जिसको कि मोटी सौंफ बोलते हैं, वो ग्रो करना बताएँगे और ये जो अजवाइन इसको बताएँगे। तो ये जो अजवाइन है ये तो मेरी यूज़ हो रही थी घर में, उसी से मैंने निकाला है, लेकिन सौंफ जो है वो पैकेट अभी खोला है। ये जो मिट्टी हमने ली है, ये जो मेरे पुराना ग्रो बैग में फ्रेंड्स ऐसे ही रखी थी, कम से कम पाँच छः महीने रखी थी। इसी में मैंने थर्टी परसेंट जितनी मिट्टी है उसका थर्टी परसेंट मैंने गोबर खाद मिला लिया है और इसी में मैं अब अपना सौंफ और अजवाइन लगाने जा रही हूँ। तो इसमें जो है मेरे ग्रो बैग जो है ये बहुत ज़्यादा हाइट का नहीं है, ये जो है केवल सिक्स सेवन इंचेस का है, चौड़ाई काफ़ी है, तो मैं सोच रही हूँ इसी में ग्रो कर लें। तो उसको आधा आधा बना ले कर लेते हैं। जब भी आप कोई भी सीड डालो तो अक्सर कोशिश करो कि पहले से ही जो मिट्टी है उसको थोड़ा सा मॉइस्ट कर लीजिए, क्योंकि सीड जर्मिनेशन के जब छोटे-छोटे रहते हैं तो पानी डालना ठीक नहीं रहता है। तो ये जो सौंफ हमने ले ली है, देखिए ये जो सौंफ है ये इसको मसाले वाली सौंफ भी बोलते हैं, वही सौंफ होती है जो हम लोग अचार वगैरह में यूज़ करते हैं ना, वही वाली रहती है। अगर आप यूज़ करो इसको तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पैकेट बहुत पुराना ना रहे आपका, नया लीजिएगा। जैसे अभी आप नवंबर में ग्रो करोगे तो कोशिश करिएगा एक दो महीने का रहा है पैकेट खुला ना रहे, क्योंकि खुला रहने से फ्रेंड्स हवा वगैरह लगती है और जो सीड का जो मॉइस्चर, सीड में मॉइस्चर लग जाता है तो जर्मिनेशन रेट कम हो जाता है। तो सौंफ का तो पैकेट मैंने अभी खोला है। अच्छा, जो हम लोग एक खाते हैं, ये हम अजवाइन लगा रहे हैं। अजवाइन तो मेरे डिब्बे में यूज़ हो रही थी, मैं उसी को जर्मिनेट करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये अजवाइन वही जो हम लोग पराठे वगैरह में डालते हैं, नमकीन मठरी वगैरह में, वही है ये अजवाइन। एक इंडियन बोरेज आता है जिसको कि अजवाइन की खुशबू वाली पत्ते बोलते हैं, वो डिफरेंट है, ये डिफरेंट है। ये जो आप ग्रो कर सक करोगे तो इसको जो है आप अपने, हम लोग जो पराठे वराठे बनाते हैं उसमें भी खा मतलब यूज़ कर सकते हैं इसकी पत्तियों को, धनिया वगैरह की जगह इसको यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप सौंफ खाओगे जब निकलेगी ना इसकी बीज, आपके मस्त हो जाओगे, बहुत अच्छी टेस्ट हो लगती है इसकी। तो बाकी बात मैं सब ऐसे ही डाल देती हूँ, थोड़ा ज़्यादा इसलिए हमने डाला है क्योंकि मुझे पता नहीं है कि कितने सीड इसमें जर्मिनेट हों। और महीन वाली सौंफ और ये जो मोटी वाली सौंफ दोनों सेम चीज़ होती है, डिफरेंट चीज़ नहीं होती है। इसी में जब आपके छोटे-छोटे से सौंफ रहते हैं ना, उसको सुखा करके छोटी वाली सौंफ, खाने वाली सौंफ बोल देते हैं, जिसको कि हम लोग अक्सर वैसे खाते रहते हैं। और जब वो सीड बड़े हो जाते हैं तब उनको हार्वेस्ट करके तो उनको मसाले वाली सौंफ बोल दिया जाता है। तो इनको ग्रो कर लेंगे फ्रेंड्स। ये जो है देखते हैं इसके जो अजवाइन है इसके ऊपर कम बीज, कम मिट्टी डाल रहे हैं हम, क्योंकि बीज छोटे हैं, सौंफ पर ज़्यादा डाल रहे हैं क्योंकि सौंफ के बीज बड़े हैं ये।
तो बहुत ज़्यादा मिट्टी मत डाला कर, मिट्टी मत डालिएगा, नहीं तो पता लगा कि बीज अंदर ही अंदर दबे सड़ जाएँगे। छोटे छोटे बीज है ना। अभी देखिए पानी स्प्रिंकल कर दिया है। तो जब बीज लगाएँ उससे पहले भी मिट्टी को हल्का सा मॉइस्ट कर लें, ताकि ये है कि छोटे छोटे जब बिल्कुल अंकुर निकलते रहते तो आपको जल्दी पानी ना डालना पड़े, नहीं तो कई बार वो पानी डालने से ख़राब हो जाते हैं। तो ये देखिए पानी डालने से ये निकल आए हैं ना, तो मैं इनके ऊपर थोड़ा सा ये डाल दे रही हूँ, ये मिट्टी ऐसे, तो ये दब जाएंगे। अब जो भी अंकुरण होगा तो हम फिर आपको इसका अपडेट भी देते हैं। इसमें जो है बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना होगा, और अगर आप इसको कवर कर दोगे, ढक दोगे किसी चीज़ से, तो जर्मिनेशन फास्ट होगा। क्योंकि फ्रेंड्स इससे क्या होगा, मिट्टी का जो मॉइस्चर है वो मेंटेन रहेगा और जो हल्की सी गर्माहट सीड को मिलेगी, और गर्माहट में जो है सीड जर्मिनेशन फास्ट होता है। तो बस ऐसे ही रखा रहेगा अब ये। दोस्तों ये पूरी क्लिपिंग जो आप देख रहे हो ये ट्वेल्व डेज़ के बाद की है। सीड जर्मिनेशन जो है ये फाइव फाइव डेज़ के बाद हो गया था, निकल आए थे, कुछ कुछ निकले थे। सौंफ जल्दी निकल आई थी काफ़ी तेज़, और सौंफ का देखिए पैकेट हमने नया पैकेट खोल के लगाया था तो काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिला। जबकि अजवाइन जो मैं घर में यूज़ कर रही थी वही डाला तो थोड़ा सा इसका कम अच्छा रिज़ल्ट मिला है, लेकिन फिर भी देखिए काफ़ी निकल आई हैं। और अब इनको जो है आप इनके और अभी बड़े हो जाएंगे, चार पाँच इंच के हो जाएंगे, तो आप इनकी पत्तियां हार्वेस्ट कर सकते हो। और इसमें पानी बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, ओवर वाटर मतलब अधिक पानी डालने से ख़राब हो जाएगा। इसमें जो है आप महीने में एक बार गोबर खाद या गोबर खाद का लिक्विड डाल देना दोस्तों, वही सफिशिएंट रहेगा इसमें। चलिए अब हम आपको एक ये वाला जो दिखा रहे हैं Morning Glory, फ्रेंड्स ये मेरा रेनी सीज़न में ओवर वाटरिंग से ख़राब हो गया था। तो मेरी प्लांट ख़राब हो रहा था, उसकी एक दो ब्रांचेस जो थी वो अच्छी रह गई थी, तो मैंने जो था वो जो ब्रांचेस अच्छी रह गई थी उसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल करके लगा दिया था उसको, गमलों से मतलब अटैच कर दिया था उसको, जो कहते हैं ना लेयरिंग से ग्रो करना मिट्टी में, तो वो करा था। तो देखिए इसमें जो था वहाँ से जहाँ से लीफ नोड होती है ना, वहाँ से नई जड़ें निकल आई थी और प्लांट मेरा ग्रो हो गया। अब देखिए फ्लावरिंग कर रहा है, पूरे रेनी सीज़न ये नहीं करा है, तो मुझे बहुत खुशी हो रही थी। मैंने जो था लेयरिंग से mogra grow करा था, वो वैसे ही सेम तरीके से करा है। अगर आप देखना चाहते हो तो उसका भी वीडियो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, तो आप देखना चाहो तो mogra देख सकते हो। तो जैसे हमने mogra grow किया था सेम ढंग से इसको भी ग्रो किया था। अगर आपके भी कोई बेल वगैरह कभी ख़राब हो रही हो, वाइन वगैरह, तो एक बार कोशिश ज़रूर कर लीजिएगा उस तरीके से ग्रो करने में। तो फ्रेंड्स यही इन्फॉर्मेशन थी, आगे जो है हम इसका अपडेट देंगे। बस ये ऐसे ही ग्रो होती रहेंगी, इसकी पत्तियां हार्वेस्ट करते रहेंगे और बाद में इसके फ्रूट्स लेंगे। फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए बाय बाय।